कैसा गजब जो एक दिन में बाईस फिल्में। इस हफ्ते चौदह अक्टूबर को हिंदी की जो फिल्में रिलीज हुई उनके नाम है डॉक्टर जी, कोड नेम तिरंगा, मोदी जी की बेटी, कांतारा, जग्गू की लालटेन, लव you लोकतंत्र, कहानी रबड़ बैंड की, ए जिंदगी, करतूत और मिड डे मील। इनमें कांतारा मूल रूप से कन्नड़ की फिल्म है। इसे हटा भी दें तो नौ फिल्में ऐसी थीं जिनका निर्माण बॉलीवुड में हुआ। ऐसा कोई और मौका याद करना मुश्किल है जब किसी हफ्ते केवल हिंदी की एक साथ नौ फिल्में रिलीज हुई। मगर मामला यहीं समाप्त नहीं होता। इसी चौदह अक्टूबर को दक्षिण की यानी तेलुगु, तमिल और कन्नड़ की भी दस फिल्में रिलीज हुई। साथ ही एक बांग्ला की और एक पंजाबी की फिल्म भी इस दिन रिलीज की गई और भारत की ओर से अधिकृत तौर पर ऑस्कर में भेजी गई छेल्लो शो भी। इन सबको जोड़े तो इस हफ्ते रिलीज हुई फिल्मों की कुल संख्या हुई बाईस। कितना बदल गया है भारतीय सिनेमा उद्योग। कभी हम सुना करते थे कि देश में हर साल सौ या सवा सौ फिल्में बनती हैं, मगर वह जमाना चला गया। दो हज़ार उन्नीस में भारत में बनी कुल फिल्मों की संख्या दो हज़ार चार सौ छियालीस थी। इसी तरह दो हज़ार सत्रह में केवल बॉलीवुड में तीन सौ के ऊपर फिल्में बनी थी। दो हज़ार बीस में भारतीय फिल्मों की कुल कमाई उन्नीस हज़ार एक सौ करोड़ रुपए पर पहुंच गई। मगर कोरोना और लॉकडाउन ने बाकी उद्योगों की तरह सिनेमा उद्योग की हालत भी पस्त कर दी। नतीजा यह रहा कि दो हज़ार इक्कीस में सिर्फ पचपन फिल्में रिलीज हो सकी और कमाई हुई महज सात सौ साठ करोड़। और अब जबकि कोरोना लगभग खत्म हो चुका है तो हम एक हफ्ते में बाईस फिल्में रिलीज होते देख रहे हैं। वैसे माने तो ये उत्साहवर्धक है कि हमारे फिल्म उद्योग से देश के पाँच लाख से ज़्यादा लोगों को रोजी रोटी मिलती है। वैसे इतनी फिल्में बनाकर भी भारत सिनेमा घरों पर टिकटों की बिक्री के मामले में पिछड़ जाता है। पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा टिकटें चीन में बिकती हैं, उसके बाद अमेरिका में और फिर हमारा नंबर आता है। असलियत यह है कि अमेरिका इस मामले में हमसे थोड़ा ही आगे है, जबकि भारत और अमेरिका से करीब तीन गुना ज़्यादा टिकटें चीन में बिकती हैं। इससे समझा जा सकता है कि जब आमिर खान की दंगल चीन में रिलीज हुई तो उसने वहां जो अंधाधुंध कमाई की उसका कारण क्या रहा होगा। अमेरिका के मुकाबले चीन में सिनेमा की टिकटें कहीं सस्ती हैं। इसके बावजूद दंगल भारतीय सिनेमा की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म है। इसने कुल एक हज़ार नौ सौ चौबीस करोड़ रुपए कमाए। इसके बाद बाहुबली दो का नंबर है जिसने एक हज़ार सात सौ उनचास करोड़ रुपए कमाए। फिर के जी एफ चैप्टर दो ने एक हज़ार दो सौ अट्ठाईस करोड़, आर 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 ने एक हज़ार एक सौ इकतीस करोड़ और फिर बजरंगी भाईजान ने आठ सौ अट्ठावन करोड़ की कमाई की। ये वो फिल्में हैं जिनके सामने ब्रह्मास्त्र और पोन्नियिन सेल्वन की कमाई भी बचकानी लगती है। फिर भी अयान मुखर्जी ब्रह्मास्त्र के और मणिरत्नम पोन्नियिन सेल्वन के दूसरे भाग की तैयारी में जुट गए हैं। अयान मुखर्जी को तो इसमें देर लगेगी, लेकिन कहा जा रहा है कि पोन्नियिन सेल्वन का दूसरा भाग पाँच महीने बाद ही आ जाएगा।
दावा तो यह भी है कि मणिरत्नम ने दोनों भागों की शूटिंग एक साथ कर ली थी और उन्हें दूसरे भाग के लिए बस शूटिंग के बाद वाला काम ही करना है। अगर यह बात सही है तो इतने जबरदस्त आत्मविश्वास के साथ मणिरत्नम देश के तमाम फिल्मकारों की ईर्ष्या के पात्र होने चाहिए। उनकी पोन्नियिन सेल्वन कलिक कृष्णमूर्ति के उन्नीस सौ पचपन में छपे तमिल उपन्यास पर आधारित है, जो कि चोल राजवंश के समय की एक कहानी है। पुराने तमिल साहित्य में दक्षिण भारत की सबसे महत्वपूर्ण नदी कावेरी को पोन्नी भी कहा गया है। इस लिहाज से पोन्नियिन सेल्वन का अर्थ हुआ कावेरी का बेटा।